Hello students, in this video we will read the further story of freedom struggle of India इस से पहले lecture में हमने असयोग आंदोलन और वो जिन जिन रूपों में भारत के different parts में फैला उसकी बारे में हमने पढ़ा था इस लेक्चर में हम freedom struggle की कुछ और महत्पूर्ण घटनाओं के बारे में पढ़ने जा रहे हैं तो स्टार्ट करते हैं इस से पहले हमने असयोग आंदोलन के विशे में पढ़ा था असयोग आंदोलन महात्मा गांधी के दौारा 1920 में चलाया गया और धीरे धीरे ये आंदोलन एक व्यापक रूप लेता चला गया और इसने कई स्थानों पर अलग-अलग रूपों में ब्रिटिश सरकार को असयोग किया गया भार्टी जन्ता के दौारा फाइनली 1922 में एक चौरी-चौरा नामक घटना के चलते जो एक हिंसक घटना थी उसकी चलते गांधी जी को इस आंदोलन को वापस लेना पड़ा तो चौरी-चौरा की घटना 1922 में हुई थी गुरकपुर नामक स्थान पर हुई थी और इस इवेंट में 22 पुलिस वालों की हत्या कर दी गई थी उनको पुलिस थाने में जला कर मार डाला गया था तो दिन महात्मा गांधी थाट की ये बहुत ही हिंसक हो गया है आंदोलन और जो सत्यागरही से उनको और ज्यादा प्रिस्टिक्शन लेने की जरूरत है उनको और ज्यादा ट्रेंड करने की जरूरत है ऐसा सोचकर महात्मा गांधी ने इस आंदोलन को वापस ले लिया In February 1922, महात्मा गांधी decided to withdraw the non-corporation movement He felt that the movement was turning violent in many places and सत्यागरही needed to be properly trained before they would be ready for mass struggles महात्मा गांधी अहिंसा के पुजारी थे वो अहिंसा चाहते थे और ये आंदोलन ने जब हिंसक रूट ले लिया तो महात्मा गांधी को इसको called off करना पड़ा So in 1922, non-corporation movement finally called off by the Mahatma Gandhi With the Congress, some leaders were by now tried to mass struggle and wanted to participate in the election to the provincial council that had been set up by the Government of India Act of 1919 Some leaders they thought that if we will take part in the election in the provincial election which was decided by the Government of India Act 1919 So it was, it would be quite easy to oppose the British government ऐसा उनकी सोच थी कि अगर वो provincial election में participate करके और कोई post गेन करते हैं तो वो British सरकार की नीतियों को ज्यादा अच्छी तरीके से बैटर तरीके से उसको प्रभावित कर पाएंगे तो इसी बात को धिहान में रखते हुए जो नेता थे उनके अपने-अपने अलग-अलग पक्ष थे अलग-अलग मत थे So C.R. Das and Motilal Nehru formed the Swaraj Party in 1923 1923 में उन्होंने Swaraj Party का निर्मार किया था प्रोविंसिल election में participate करने के लिए within the Congress to argue for a return to council politics But younger leader like Jawaharlal Nehru and Subhashandra Bose pressed for more radical mass as station of and for full independence ये पूर्ण स्वराज की मांग ऐसे यंग नेता जो जवाहलाल Nehru और Subhashandra Bose जैसे यंग नेताओं ने अपनी मांग को पूर्ण स्वराज की मांग को जारी रखा और कुछ नेता जो थे वो प्रोविंसिल election में participate करके British सरकार की नीतियों को प्रभावित करना चाहते थे अब 1920s के बाद कुछ ऐसी घटनाई हुई जिन्होंने भारती राजनिती को एक नया मोड दिया वो कौन सा था कि सबसे first the first was the effect of world wide economic depression so what is world wide economic depression इनमें सबसे पहला था विश्व व्यापक आर्थिक मन्दी विश्व आर्थिक आर्थिक मन्दी वैश्विक आर्थिक मंदी से आप क्या समझते हैं, जब अंतरास्ची इंटरनेशनल लेवल पर जो प्रोडक्ट्स होते हैं, सर्विसिस होती हैं, उनमें निरंतर गिरावट हो रही हो और जो GDP है, जो सकल घरेलो उत्पादन है, वो कम से कम थ्री मंथ के डाउन ग्रोथ में हो, तो ऐसी स्थितिव वेश्व की आर्थिक मंदी कहलाती है और ये economic depression क्या था? महामंधी की कारण होते हैं, या तो बहुत जादा उत्पादन हो गया हो, जब उत्पादन ज्यादा हो जाता है, तो उन वस्तुन की, जिन वस्तुन का उत्पादन ज्यादा हो गया है, उनकी कीमतें गिर जाती है और दूसरा कारण होता है कि जब शेर मार्केट है उसके मुल में गिरावट आ गई हो तीसरा कारण यह होता है कि जब बैंक बंद हो गए हो बैंक दिवालिया हो गए हो और फोर्थ होता है कि जब बेरुजगारी बढ़ गई हो तो उस समय जो आर्थिक मंदी के कारण थे वो क्या थे बच्चों कि पहला जो कारण था वो ये था कि agriculture जो फील्ड था उसमें एक्सिस रूप में उतपादन हो गया था एक्सिस रूप में उतपादन होने के कारण जो उसकी खपत थी वो कम हो गई और उसकी कीमतें गिरने लगी जब agriculture products की गिरती कीमत जब उसके price जो है वो fall हुए तो इस्तिती और ज़्यादा खराब हो गई कीमतें गिरी तो किसानों की जो फायदा होता था वो नहीं मिलने लगा तो उनकी income पर effect बढ़ा और आमदरी बढ़ाने के लिए जब किसान उत्पादन बढ़ाने का प्रयास करने लगे ताकि कम कीमत पर ही सही लेकिन ज़्यादा माल पैदा करके वो अपना income level बनाए रखेंगे तो बजार में क्रिशी उत्पाद इतने ज़्यादा आ गए कीमते और नीची चली गई और खरिदारी के अभाव में क्रिशी उपज पड़ी-पड़ी सरने लगे तो एक तो agriculture सबसे ज़्यादा जो effect हुआ था वो agriculture field में ही हुआ था इसका दूसरा कारण ये भी रहा वैश्विक आर्थिक मंदी का कि 1920 के दशक में बहुत सारे देशों ने अमेरिका से कर्ज लिया था और जो वो invest करते थे बड़े-बड़े व्यापार में तो अमेरिका से कर्ज लेकर वो उस निवेश सम्मंदी जरूरतों को अपनी पूरा करते थे लेकिन जब हालात अच्छे थे जब अमेरिका इस फॉर्म में था कि वो कर्ज दे सकता था तो तो उससे कर्ज उटाना आसान था लेकिन जैसे ही अमेरिका के शियर मार्केट में भारी गिरावट आई तो उस कारण अर्थवेवस्था पूरी तरीके से बिगड गई तो ये आर्थिक मंदी के कारण थे और इनका भारत पर क्या प्रभाव पड़ा भारत पर ये प्रभाव पड़ा कि इस महामंदी ने इस जो एकनॉमिक डिप्रेशन था इस ने सबसे ज्यादा भारत के व्यापार पर व्यापार को यहां के कॉलाप्स किया तो 1926 से लेकर 20 ना 1926 से लेकर 1930 तब जो एग्रिकल्चर प्राइस से उनकी केमते गिरने लगी क्योंकि अंतरास्ट्री लेवल पर अंतरास्ट्री मार्केट में उन चीजों की कीमते गिर रही थी तो इसलिए उनका एफेक्ट यहां पड़ा यहां पर भी उनकी कीमते नीचे आ गई और इस टाइम पीरिड में जो देश का आयात निर्याद था एक्सपोर्ट इंपोर्ट वो भी लगबग घटकर आधा रह गया और सबसे ज़्यादा जो भारत में जो इसको इसकी मार विश्व की आर्थिक मंदी की मार जहिलने वाले लोग थे वो थे किसान और वो किसान जो की इंटरनेशनल मार्केट के लिए अपनी क्रॉप उगाते थे जिसे प्लानटिशन क्रॉप है, कॉटन क्रॉप है जो इंटरनेशनल मार्केट पे इनकी क्रॉप जाती थी तो उन पर सबसे ज़्यादा मार पड़ी क्योंकि उन लोगों ने अपने उस इंवेस्टमेंट के लिए करज लिए हुए थे और जब लोन वो जब उनकी उनकी कीमतों उनकी फसलों की सही मूल ले उनको नहीं मिला तो उस कंडिशन में उनकी प्रोडक्ट का जब मूल गिरने लगा तो उनको फायदा नहीं हुआ और वो करज उकाने में असमर्थ हो गए और ज़्यादा करज में डूग गई मंदी के इन सालों में बहुत एक्सपोर्ट इंपोर्ट भी आधा रहे गया इस्पेशली जो कीमती जो जैम्स वगरा थे यहां से जुजाते थे तो उनका निर्याद आधा रहे गया था इस तरीके से 1920 के डिकेट में वर्ड वाइड इकनॉमिक डिप्रेशन ने भारत को एक उसकी अर्थ ब्यवस्ता पर बहुत बुरा आसर डाला अगेंस दिस बैक्गराउंट न्यू टोरी गववर्मेट टोरी गववर्मेंट गांसरवेटिव की गवर्मेan पर नियु टोरी गववर्मेंट अंचिथैन च्रम्त कामीशन लेवाद आसर जोनौन मुश्त इकाशा बिल क्योंकि उस समएह तक 1928 की बात हो रही है और अब हम पढ़ रहे हैं साइमन कमीशन के बारे में तो उस समय तक भारत में कई तरीके के लीडर्स का रुख सामने आया था जैसे रैडिकल्स जैसे मॉडरेट जैसे रिवॉलिशनरी वहीं एक और महात्मा गांधी जैसे सत्याग रही इन सारे लीडर्स का जो बिटिश शरकार के प्रती जो रुख था जो कड़ा रुख था जो उनको अपोस करने का तरीका था उस से बिटिश गवर्मेंट को यह सोचने पे मजबूर कर दिया कि यहां पर constitutional system में कुछ changes किये जाने चाहिए the problem was that the mission did not have a single Indian member they all were witness so उन्हों ने यहां पर constitutional reforms के लिए एक commission ने उप्त किया पॉइंट किया जिनके which was headed by Sir John Simon और यह seven members थे इसमें लेकिन सभी members जो थे वो British थे Indian member इसमें नहीं था कोई भी तो when इस Simon commission को इसी लिए इस commission का नाम Simon commission रखा गया क्योंकि इसके जो head थे वो Sir John Simon थे और यह constitutional reforms के लिए भारत भेजा गया था इसमें seven members थे और यह 1928 को भेजा गया था भारतियों ने इसको अपोस किया वें साइमन commission अराइवड इन इंडिया in 1928 इसमें इसमें कोई भारतिये member नहीं था इसलिए भारतियों ने इसको गो बैक साइमन के नारे लगा कर और काले जंडे दिखा कर इसका स्वागत किया और इसको गो बैक साइमन के नारे लगा कर इसको इसको इसका स्वागत किया All parties including the Congress and the Muslim League participated in the demonstration Sabine Milker इसका विरोग किया in an effort to win them over the Viceroy Lord Irvin announced that in October 1929 a vague offer of dominion status for India in an unspecified future and a round table conference to discuss a future constitution जब Lord Viceroy जो समय Viceroy था उसने इस विरोग को शान्त करने के लिए October 1929 में भारत के लिए एक dominion status का एलान किया उसको declare किया लेकिन उसने इस future में इसका क्या figure होगा क्या इसके features होगे क्या कैसे ये form होगा इस वारे में उसने कुछ भी नहीं बताया तो और इसके लिए और ये भी decide किया Lord Irvin ने कि जो first goal में सम्मेलन होने जा रहा है इसमें भारती सम्विधान की रूप रेखा रखी जाएगी और भारती सम्विधान कैसे बनाया जाना चाहिए उसके विशय में चर्चा की जाएगी लेकिन जो Congress leader थे वो इससे satisfied नहीं थे So this did not satisfied the Congress leaders and the radicals within the Congress led by जवाहलाल नहरू और सुबाश शंद्र बोस the liberals and the moderates who are proposing a constitution system within the framework of British Dominion gradually lost their influence तो Congress का जो response था वो बहुत आक्रामक तेवर लिये हुए था दोनों ही जो उदारवादी थे वो भी British Dominion के भीतर मीन्टू से जो British ने जो Indian Dominion status बनाने का भारत को वादा किया था promise किया था उसके उसके अंदर समविधान बनान समविधानी व्यवस्था के पक्ष में liberals तो थे लेकिन radicals उनसे satisfied नहीं थे इन दिसंबर 1929 अंडर दे प्रेसिदेंसी ओफ जवाहलाल नहरू दे लाहूर कॉंग्रेस फॉर्मलाइज़ और दिमांड अफ पूर्ण स्वाराज और फुल इंडिपेंडेंट फॉर इंडिया 1929 को लाहूर कॉंग्रेस जो की कॉंग्रेस का अधिवेशन लाहूर में ओगनाइज किया गया था जिसके हैड जवाहलाल नहरू थे उनकी अध्यक्षता में कॉंग्रेस ने पूर्ण स्वाराज की डिमांड को रख दिया ful independence 26 january 1930 would be celebrated as an independence day when people would take a pledge to struggle for complete independence और साथ ही यह भी तह किया गया कि 26 january 1930 को स्वातन तृट्रता दिवस के रूपे मनाए जाएगा और उस दिन लोग पूर्ण स्वराज के लिए संघर्ष की प्लैज मतलब की सपत भी लेंगे और तब से लेकर और 1947 तक जो हम Independence Day मनाते आए वो 26 जनवरी को ही मनाते आए इसलिए इस डे का एक विशेश सिगनिफिकेंस है इंडियन हिस्ट्री में तो जब आजादी के बाद हमारे समविधान को लागू करने की बात आई तो हमारे देश के नेताओं ने इसी 26 जनवरी के दिन को चुना तो बन्ट असलिब्रेशन अट्रेक्टेड वेरी लिटल अटेंशन इस उत्सों में बहुत ज़्यादा लोगों ने ध्यान नहीं दिया बहुत कम लोग इसमें शामिल हुए तो अब महात्मा गांधी को लोगों को स्वाराज के लिए अपने देश के स्वतंतरता संघर्ष के लिए उकसाने के लिए स्वतंतरता संघर्ष में ज़्यादा भागीदारी हो लोगों की पार्टिशिपेट करें इसके लिए कोई अन्यमुद्दा खोजना था और वो मुद्दा कौन सा होता वो आगे जाकर सविनयवग्या अंदोलन के लिए उनको एक विशिस इशू मिला जिसके बारे में हम आगे पढ़ेंगे अब हम बात करते हैं 3.1 इससे पहले हमने पढ़ा कि महात्मा गांधी एक ऐसे अफसर की तलास में एक बार फिर थे जब वो सभी भार्कियों को एक जंडे के नीचे ला सकते थी तो 1930 में जाकर उनको एक विशेश मुद्दा एक और मिल गया जिसकी वज़ा से उन्होंने एक फिर से एक विशाल अंदोलन के लिए लोगों को प्रेरित किया वो था नमक शॉल्ट मार्च Mahatma Gandhi found in salt is a powerful symbol that could unite the nation on 31 January 1930 he sent a letter to Viceroy Lord Erwin stating 11 demands some of these were the general interest other was specific demands of different classes from industrialist to peasants this idea was to make the demands wide ranging so that all classes within Indian society could identify with them and everyone could be brought together in a united compact so Mahatma Gandhi ने 31 January 1930 को 31st January 1930 को Viceroy Lord Erwin को एक letter लिखा जिसमे 11 demands थी जिसमें कुछ general interest की demand थी कुछ सामान्य हिद की demand थी और कुछ विशेश वर्ग के लोगों की दिमांड थी जैसे किसानों की शिकायत थी किसानों के हिद में कुछ दिमांड थी और कुछ उद्योगपतियों के हिद में दिमांड थी तो इन मांगों के जरिये गांधी जी समाज के सभी वर्वों को अपने साथ जोड़ना चाहते थी ताकि वो जो आंदोलन आगे स्टार्ट करना चाहा रहे थे उनमें सभी सामिल हो सके तो इसमें जो सबसे important मांग थी अंग्रेजों ने नमक बनाने पर कर लगा दिया था और नमक की manufacturing को पूरा अपने under control में ले लिया था तो उस condition में नमक पर से कर हटाने के लिए ये जो demand थी गांधी जी की इन सारे demands में ये सबसे महत्वन demand थी कि नमक पर से कर खतम होना चाहिए Salt was the something consumed by the rich and poor alike and it was one of the most essential items of the food इसलिए गांधी जी ने इसको मुड़दा बनाया था क्योंकि नमक हर घर की basic नीट था और इसी issue के चलते वो rich और poor हिंदू और muslim सभी को जोड सकते थे अपने आंदोलन में इसलिए इस salt issue को उन्होंने अपने powerful weapons के रूप में अपनाया and the tax on salt and the government monopoly over its production महात्मा गांधी declared revealed the most oppressive face of British rule नमक पर कर और उसके उत्पादन पर जो सरकारी जो गौर्मेंट ने अपना दमनकारी पहलू बताया था और ये कहा था कि इस पर से कर हटना ही चाहिए क्योंकि बहुत सारे गरीब जो थे वो salt manufacturing ही उनकी livelihood का काम करती थी इस वज़ा से नमक को एक हतियार के रूप में इन्होंने प्रयोग किया महात्मा गांदी इस letter was in a way an ultimatum if the demands were not fulfilled by 11 March the letter stated the Congress would launch a civil disobedience campaign तो अगर 11 March तक उनकी demand नहीं मानी गई तो वो एक बड़ा अंदोरन खड़ा करेंगे ऐसा महात्मा गांदी का कहना था Irwin was unwilling to negotiate वो भी अपनी ओर से जुखने को तयार नहीं था Lord Irwin So Mahatma Gandhi started his famous salt march accompanied by 78 of his trusted volunteers The salt march was over 240 miles from Gandhiji's ashram in Sabarmathi to the Gujarati coastal towns of Dandi And the volunteers walked for 24 days about 10 miles a day Thousands came to hear Gandhiji whenever he stopped and he told them what he mean by Swaraj And urged them to peacefully defy the British On 6 April he reached Dandi and ceremonially violated the law manufacturing salt by boiling the sea water तो ये वो पहला आंदोलन था movement था जिसमें गांदी जी ने कोई law break किया था बच्चो ये civil disobedience ये पहला ऐसा आंदोलन था जिसमें गांदी जी ने कोई law break किया था और डांडी मार्च के चलते उन्होंने साबरमती आश्रम से अपनी पैदल यात्रा स्टार्ट की थी जिसको salt मार्च कहा जाता है भारत के इतिहास में और 78 उनके followers थे volunteers थे उनके साथ उन्होंने अपनी यात्रा स्टार्ट की थी ये यात्रा कुल 240 mile meal की थी और सभी volunteers ने 24 days में 10 miles प्रति दिन चलकर ये यात्रा complete की थी और 6 अप्रेल 1930 को दांडी नामक समुद्र के किनारे दांडी नामक जगा पर पहुँच कर गांदी जी ने मुठी भर नमक बना कर नमक कानून को तोड़ा था ये पहली बार और साथ में जहां पर भी गांदी जी रुखते थे वहां पर वो अपने स्वतंत्रता संगर्ष में सामिल होने के लिए लोगों से अपील करते चलते थे और उनको स्वाराज का अर्थ समझा रहे थे इसमें दोनों में ही कुछ समानताएं हैं और कुछ दोनों में ही समानताएं हैं Civil Disobedience कि मैंने आपको पहले बताया कि Civil Disobedience Movement में पहली बार गांदी जी ने कोई law break किया था इससे पहले गांदी जी ने किसी भी आंदोलन में कोई law break नहीं किया था कोई कानून तोड़ा नहीं था तो people were now asked not only to refuse cooperation with the British as they had done in 1922 but also to break colonial laws अब लोग महात्मा गांदी के नेत्रत में कानून तोड़ना भी सीख गए थे और जैसे बाइकोट किया गया था foreign goods को ऐसे हो गांदोलन के दौरान वैसे ही सभी नहीं अवग्या अंदोलन के दौरान भी हजारों लोगों ने विदेशी कपड़ों की होली जलाई थी विदेशी वस्तों का भाहिशकार किया था 1000 in different parts of the country broke the salt door manufactured salt जगा जगा नमक बना कर इस salt door को ब्रेक किया गया और demonstrated in front of government salt factories और as the movement spread foreign plots bycotted and the liquor shop were picked and peasant refused to pay revenue अब किसानों ने भी revenue pay करने से मना कर दिया और चौकिदारी tax and village official resign and many places forest people violated forest laws going to going into reserve forest to collect woods and graze cattle तो जहां पर one कानून लगा दिये गए थे उन one कानूनों को तोड़ा गया जहां नमक कानून बना दिया था नमक manufacturing नमक के निर्मान पर प्रतिबन लगा दिया था वहां पर नमक कानून तोड़ा गया और विदेशी कपड़ों की होली जलाई गई किसानों ने tax देने से मना कर दिया ये सारी जो गतिविदिया होई ये सविने वग्या अंदोलन के दोरान होई कर दो